फ्रेंड्स आप सभी को पता है कि अभी के टाइम में कुछ इस तरह से AI से create की हुई images जो भी है वो Instagram पे काफी ज्यादा trending में चल रही है तो दोस्तो आप भी कुछ इस तरह की images को अपने name की create करना चाहते हो तो दोस्तो सबसे पहले आपको Google पे आना है और यहां search कर देना है Bing Image Creator जैसे ही search करोगे आपके समने एक site खोल जाएगी simply tap करके इनको open कर लेना है जैसे ही आप open करोगे आपके समने कुछ इस तरह interface आएगा जोस्तो आप यहां first time user होंगे तो आपको join and create वाला option आएगा तो आपको यहां एक Microsoft account बना के sign in करना पड़ेगा तो उस वीडियो की link description में है जहांसे आप वह वाली वीडियो देखके यहां अच्छी तरह sign in कर सकते हो अब जोस्तों आप जैसे ही sign in करोगे आपके सामने कुछ इस तरह interface आजाएगा अब simply आपको जो भी में प्रॉम्ट दूंगा paste करना है paste करने का बाद आपको create वाला option पे click कर देना है जिससे आप आपकी images यहां generate होना start हो जाएगी अब दोस्तों इस images में आपको changes करना चाहते हो और name name change करना चाहते हो तो किस तरह से करोगे वो भी आगे वीडियो में बताता हूँ वीडियो में end तक बने रहे तो दोस्तों आप देख सकते हो हमारी images कुछ इस तरह create होके ready हो चुकी है और है मतलब कि आप अपने name की images create करना चाहते हो तो किस तरह से करोगे उसके लिए सबसे पहले आपको यहां fourth line में आना है और यहां आपको purple T-shirt दिखाए देगा simply आपको यहां से purple को निकालना है और अच्छा वाला जो भी आप yellow करना चाहो कोई भी color यहां add कर सकते हो उसके बा बाद आपको simply create वाले option पर क्लिक कर देना है जिससे आपके name की images create होके ready हो जाएगी जो भी आपने clothes change किया वो भी change होके आ जाएगा simply आपको यहां एक दो second wait करना है हमारी images just create हो रही है एक दो second में हो जाएगी तो दोस्तों आप देख सकते हो हमारी images कुछ इस तरह create होके ready हो चुकी है और यह वाली images से वो मुझे बहुत ही ज्यादा perfect and realistic लगी और दोस्तों expression भी आपको बहुत ही बढ़िया देखने को मिल जाएगा अब इस वाली images को download करना है तो आपको उनको कुछ इस तरह टैप करके open करना है और आपको नीचे three dot option मिल जाएगा simply उस पर जैसे ही आप करोगे आपको download button भी मिल जाएगा अब दोस्तों आप girls or girls के लिए images create करनी है तो आप किस तरह से करोगे simply आपको कहीं भी कोछ इस तरह टैप करना है जो भी एक चौकड़ी वाला option दिखाएगा simply इसको हटा देना है पूरा का पूरा prompt अपने आप हट जाएगा और दोस् इसी तरह यहां कर सकते हो आपको name and जो भी look है आपका जो भी clothes से उसको ही change करना है simply आप इतना करने के बाद create वाले option पर क्लिक करोगे तो आपकी images कुछ इस तरह के generate होके ready हो जागी और दोस्तों आप देख सकते हो यह वाली images मुझे बहुत ही ज्यादा perfect लगी और दोस्तों name भी आपको यहां पूचा देखने को मिल जाएगा तो दोस्तों आप अपने name की कुछ इसी तरह से images create कर सकते हो डाउनलोड कैसे करना है वो भी बता दिया कुछ इस तरह open करना है और आपको यहां 3.1 option पर क्लिक करके download बटन मिल जाएगा अब दोस्तों यह वाला दोडों प पहले आपको अपना telegram open करना है दोस्तों आप telegram user नहीं हो तो आप मेरे prompt नहीं यूज कर सकते क्योंकि मैं सारे के सारे prompt telegram में ही upload करता हूँ तो दोस्तों आपको telegram पे आके यहां search कर देना है njpd23 जैसे ही search करोगे मेरा कोछ इस तरह का channel open हो जाएगा और दोस्तों यहां बहुत सारे prompt जो भी coming soon में भी आपको देखने को मिल जाएंगे और यह वाला prompt कोछ इस तरह का है देख सकते हो आप यहां already दो photo upload है जिसमें आपको दोनों prompt देखने को मिल जाएंगे जहांसे आप अच्छी तरह अपने prompt copy कर सकते हो और दोस्तों और भी बहुत ज्यादा सारे prompt देखने को मिल जाएंगे जिसको आप अच्छी तरह free में use कर सकते हो